Now chapter number 16 और chapter का नाम है indoor games हम उन games के बारे में पढ़ेंगे जो घर के अंदर खेले जाते हैं घर के अंदर जो game खेले जाते हैं उन्हें हम indoor games कहते हैं तो चलिए अब हम उन games के बारे में पढ़ते हैं लूडो घर के अंदर खेली जाती है लूडो को खेलने के लिए हमें dice की और लूडो की किसकी जरत है लूडो की गोटियों की जरत होती है The next one is billards ये भी एक indoor game है जो different balls और एक stick से खेला जाता है The next one is jigsaw puzzle मतलब अलग-अलग टुकडो को जोड़ कर एक picture बनाई जाती है Puzzles का मतलब आपको puzzle करना मतलब घुमाना इसमें क्या होता एक बहुत बड़ी picture होती है उसको different different टुकडो में तोड़ दिया जाता है और आपको क्या करना होता है उसको proper picture की shape देनी होती है The next one is chinese chicken table tennis table tennis को खेलने के लिए दो players चाहिए होते हैं और दोनों player के हाथ में small racket होता है और किस से खेला जाता है? बॉल से Now the next one is chess बहुत ही interesting game होता है Chess को खेलने के लिए भी हमें दो players चाहिए और chess white और black square board पर खेला जाता है इसमें different and different characters होते हैं Like black team होती है और white team होती है इसमें king होता है, queen होती है, horse होता है और elephant होता है Different and different characters होते हैं chess में Video games जो TV पर या monitor screen पर खेले जाते हैं Video games Blocks Blocks मतलब different different colors को छोटे छोटे टुकडे होते हैं इने जोड़कर कोई न कोई picture या कोई एक shape बनाई जाती है Carom board Carom board में खेलने के लिए कम से कम दो और जादा से जादा चार लोगों की ज़रत होती है इसमें भी क्या होती है white, white और black छोटी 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 गोटियां होती है ये striker से खेला जाता है और इसमें एक red गोटी होती है जिसे हम रानी कहते है चलिए अब time है कुछ question के answer देने का Which is your favorite indoor game? आपको बताना है कि आपका favorite indoor game कौन सा है मेरा favorite indoor game है Ludo तो मैंने Ludo लिखा आपका जो है आप उसका नाम लिखेंगे How many players do we need to play chess? Chess को खेलने के लिए हमें कितने players चाहिए? We need two players, T-W-O, two players In which game do we roll our dice? हम कौन से game में dice को roll करते है तो बताये कौन से game में हमें dice को roll करने की जरुत होती है We use dice in Ludo Now the time for some memories Games are essential but do not play too much to lag behind in your studies बच्चों, game खेलना अच्छी बात है वो हमारे लिए जरूरी भी है लेकिन हमें जादा game नहीं खेलने चाहिए ऐसा ना हो कि आप जादा game खेलें और अपने पढ़ाई से क्या हो जाए? पीछे हो जाए, आपके कम नमबर आए हमेशा games को अपने free time में खेलना चाहिए अपनी पढ़ाई को सफर नहीं कराना चाहिए गेम को खेल कर